जब हम मकान बनाते हैं तो उसमें खिड़की तो होती ही है और खिड़की में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है दोस्तों हमारा window grill. अगर window grill नहीं है, यानी कि विंडो की जाली नहीं है, ऐसे वक्त में सिक्योरिटी का बहुत ही बड़ा प्रश्न उपस्थित हो जाता है। तो इसीलिए बहुत से लोग वेरियस टाइप की डिजाइन्स बनाते हैं। आज के वीडियो में हम यही चीज़ें जानेंगे कि आपको window grill जो है वो बाहर की तरफ बिठानी है, अंदर की तरफ बिठानी, उसको कितना खर्च आ सकता है और कौन-कौन सी सावधानियां आपको बरतनी है जिससे कि आपके बहुत सारे पैसे बच सकते हैं और आपको अच्छे क्वालिटी का मटेरियल भी मिल सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे मेन पॉइंट की तरफ। अब यहाँ पर सबसे पहला डाउट मैं आपका क्लियर करना चाहूँगा। बहुत से लोगों ने स्लाइडिंग विंडो के वीडियो में पूछा था कि window grill जो है हम अंदर की तरफ बिठाएं या फिर बाहर की तरफ बिठाएं। अब इसका मेन रीजन मैं आपको बताता हूं दोस्तों। window grill जो है आपको बाहर की तरफ बिठानी है, उसके बाद अंदर की तरफ जो चीज आएगी वो आएगी आपकी स्लाइडिंग विंडो। अब इसका रीजन क्या हो जाता है, तो ये दिखने में भी अच्छा दिखता है और ये ज्यादा सुटेबल होता है। अगर ग्रिल अंदर की तरफ है, ग्रिल अगर अंदर की तरफ है तो ऐसे वक्त में आपको खिड़की खोलने में या फिर बंद करने में दिक्कत हो सकती है। और तो और दोस्तों ये बाहर से दिखने में अच्छा दिखेगा कि आपकी विंड-, स्लाइडिंग विंडो बाहर की तरफ है और, अ, ग्रिल जो है अंदर की तरफ है, पर जब आप अंदर आते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम आप घर के अंदर होते हो तो ऐसे वक्त में ये दिखने में अच्छा नहीं दिखेगा कि ग्रिल अंदर है उसके बाद में बाहर की तरफ आपकी स्लाइडिंग विंडो है। इस वजह से जनरली क्या किया जाता है, जो ग्रिल होती है वो बाहर की तरफ होती है और जो स्लाइडिंग विंडो होती है वो अंदर की तरफ होती है। अब यहाँ पर सिक्योरिटी का कुछ लोग सवाल पूछते हैं दोस्तों। अब स्लाइडिंग विंडो जो है वो सिक्योरिटी का काम तो करती नहीं है, उसमें ग्लास लगा होता है, कोई भी ग्लास ईजी ब्रेक करके ग्रिल तक पहुंच सकता है, चाहे वो अंदर हो या फिर बाहर हो। तो इस चीज़ को आपको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा कि आपको ग्रिल जो है वो बाहर की तरफ बिठानी है और स्लाइडिंग विंडो जो है वो अंदर की तरफ बिठानी है। ये जो window grill बनाई जाती है तो इसमें बेसिकली क्या करते हैं हम, बार का साइज पकड़ के चलते हैं 10 से लेके 12 एम एम तक। अब इसमें बहुत सारे डिजाइन होते हैं, जैसे कि स्क्वायर डिजाइन होती है, चेक्स वाली डिजाइन होती है, उसके बाद में राउंड बार वाली डिजाइन होती है। तो यहाँ तक बात आती है दोस्तों राउंड बार की, तो वहां पर आप 10 से लेके 12 एम एम का बार का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो स्पेसिंग होती है दोस्तों, जो दो बार के बीच में जो स्मॉल स्पेसिंग आपको दिख रही है वो 2 इंच की होती है और जो बड़ी स्पेसिंग आपको दिखाई दे रही है वो होती है 3 इंच की। अब यहाँ पर आपके डिजाइन पे डिपेंड होता है कि किस तरह से आप ले सकते हो। अब यहाँ पर एकदम प्लेन डिजाइन लिया गया है जो कि सिंपल और सोबर है, दिखने में भी अच्छा दिखता है। इसमें कुछ डिजाइन पैटर्न्स भी आते हैं, जैसे कि आप अगले वीडियो में भी देख रहे हो, कुछ इस तरह के डिजाइन आते हैं। और उसके बाद में जो पट्टी आती है बीच में, तो उस पट्टी का साइज आपको 35 बाय 5 एम एम का रखना है। याद रखिए आप जो है मिनिमम पट्टी का साइज आपको 25 बाय 5 का लेना है और बार जो है आपको मिनिमम जो है 10 एम एम तक लेना है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, अगर आपका बजट अच्छा खासा है और आप बहुत ज्यादा सिक्योरिटी वाली विंडो चाहते हैं तो ऐसे वक्त में आप ब्राइट बार का इस्तेमाल कर सकते हो। रेगुलर बार से इस बार की जो कीमत होती है वो ज्यादा होती है। आगे जो वीडियो आप देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पर ब्राइट बार का इस्तेमाल किया गया है। ये बहुत ही ज्यादा सख्त होते हैं और सिक्योरिटी के हिसाब से ये बहुत ही अच्छे माने जाते हैं, पर इसकी कीमत जो है 10 से लेके 12 रुपए मार्केट रेट में ज्यादा होती है। अब ये डिपेंड करेगा कि आपके एरिया के ऊपर कि इसका रेट क्या आते हैं। अब जहां तक बात आती है दोस्तों होल पास की, तो आपको मिनिमम जो होल पास होते हैं वो आपको 4 रखने हैं और window grill कब फिक्स करनी है आपको। कुछ लोग क्या करते हैं सेंटरिंग के साथ फिक्स करते हैं। आपको क्या करना है, जब आपका ब्रिक वर्क खत्म हो जाएगा और प्लास्टर शुरू करने से पहले आपको जो है window grill को फिक्स कर देना है। इससे फायदा यह होगा, जब आपकी विंडो फिक्स हो जाएगी प्लास्टर से पहले तो आपके होल पास के ऊपर प्लास्टर आ जाएगा, उसके ऊपर आपके विंडो की ग्रेनाइट फ्रेम आ जाती है। तो इस वजह से होल पास पीछे की तरफ हाइड हो जाते हैं और ये दिखने में भी अच्छा दिखता है। डायरेक्ट आपको बाहर के फेस को ग्रिल नहीं लगानी, एक इंच तक आपको अंदर की तरफ लेनी है, जिससे कि डायरेक्टली बरसात का पानी उसके ऊपर ना आ सके। अब दोस्तों ये तो हो गए मटेरियल के बारे में। वीडियो के एंड में हम देखेंगे कि एक खिड़की बनाने के लिए हमें कितना खर्च आ सकता है या फिर कितना किलो तक आना चाहिए। अब इससे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट ये हो जाता है दोस्तों, जब भी आप कोई भी विंडो बनाने को देते हो तो ऐसे वक्त में जो प्राइमर इस्तेमाल किया जाता है वो आपको ब्रांडेड कंपनी का इस्तेमाल करना है, क्योंकि लोकल कंपनी का अगर आप इस्तेमाल करेंगे और आप कहेंगे बाद में वो तो खराब होने वाला है, जब ग्रिल वहां पर फिक्स होती है तो ऐसे वक्त में आपका प्लास्टर नहीं हुआ होता, वहां पर आप कंटिन्यूसली पानी मारते हैं, उसके बाद में सीमेंट के दाग जो है वो ग्रिल के ऊपर आते हैं। तो ऐसे वक्त में अगर अच्छे ब्रांडेड क्वालिटी का प्राइमर है तो अच्छा प्रोटेक्शन करेगा आपके ग्रिल का। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे दोस्तों रेट की, अगर आप लेबर रेट पर विंडो बनाने को देते हैं यानी कि मटेरियल आप देंगे और सिर्फ जो वेल्डिंग वाला जो है वो कट करके मटेरियल फिक्स करके देगा, पंद्रह से लेके बीस रुपए पर केजी के हिसाब से उसका रेट रहेगा। उसके बाद में अगर आप आपके वेल्डर को पूरा विथ मटेरियल देते हो काम, तो ऐसे वक्त में उसका रेट रहेगा पैंसठ से लेके सत्तर रुपए पर केजी के हिसाब से। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आ जाता है दोस्तों, एक्चुअल में विथ मटेरियल का कॉस्ट किस तरह से आता है, जो कोई भी मार्केट रेट आपके स्टील का चल रहा है उसे आपको प्लस कर देना है पंद्रह रुपए से, यानी कि अगर आपके मटेरियल का मार्केट रेट चल रहा है पचास रुपए केजी, उसमें आपको पंद्रह रुपए ऐड कर देने हैं उनके लेबर कॉस्ट के, जो कि आ जाता है सिक्सटी फाइव। जहां तक बात आती है चार बाय चार की विंडो की, इस तरह की अगर आप विंडो बनाते हैं ऐसे वक्त में उसका वजन हो जाता है बत्तीस से लेकर पैंतीस किलो तक, जिसको कि अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं हमारे रेट से तो हमारा आंसर आ जाता है बाईस सौ चालीस रुपए या तो फिर चौबीस सौ पचास रुपए, यानी कि आप मान के चल सकते हैं दो हजार पांच सौ रुपए से लेके तीन हजार रुपए तक आपको ऐसी विंडो बनाने में खर्च आ सकता है। तो ये चीज तो आपको समझ में आ गई। अब ये रेट किस चीज पे डिपेंड होंगे, ये रेट डिपेंड होंगे जो कोई भी आपका मार्केट रेट चल रहा है मटेरियल का, उस पर डिपेंड होगी ये चीजें। अब यहाँ पर सबसे बोनस पॉइंट मैं आपको देना चाहूंगा, जब भी आप आपके वेल्डर को काम देने वाले हो तो ऐसे वक्त में आप थोड़ा बहुत स्पेसिफिकेशन उनसे पूछ के लीजिए, क्योंकि होता यह है कि जितना किलो मटेरियल बढ़ता जाएगा उतना उनकी जो है कॉस्ट बढ़ती जाएगी। तो ऐसे वक्त में कुछ लोग क्या करते हैं, मटेरियल जो है बहुत ज्यादा हेवी बना लेते हैं जिसकी की जरूरत नहीं होती, जितना प्रमाण में चाहिए उस हिसाब से अगर आप बनाते तो ठीक है, पर बहुत ज्यादा अगर आप हेवी बना लेते हैं विंडो तो ऐसे वक्त में आपके बहुत ज्यादा पैसे चले जाते हैं।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
अब यहाँ पर बहुत से लोगों को लगता होगा कि इतना कम कॉस्ट आ रहा है, पर दोस्तों ये एक विंडो का हुआ, आपके घर के लिए सिर्फ एक विंडो नहीं होती, लगभग आपके घर के लिए दस से बारह विंडो तक आ जाती है। जितना हेवी आपका घर का ग्रिल होता जाएगा उतना ही वहां पर उसका कॉस्ट बढ़ जाएगा। पर हेवी कुछ जगह पे जरूरी भी होता है जहां पर बहुत ही ज्यादा सिक्योरिटी का प्रॉब्लम होता है, तो ऐसे जगह पे हेवी मटेरियल इस्तेमाल करना पड़ता है। आप ब्राइट बार की तरफ जा सकते हो जो कि एक अच्छा विकल्प आ जाता है आपके सामने सिक्योरिटी पर्पज के हिसाब से। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद आ गया हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए, और हाँ, आपके कोई अनमोल सवाल या फिर सुझाव हो तो जरूर कमेंट कीजिए, और ये वीडियो अगर आपको बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो जरूर इसे शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।